हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे QUE versus PES dream11 stats plus info, यानी क्वेटा ग्लेडिएटर्स वर्सेस पेशावर ज़ल्मी के बीच में जो आपको पाकिस्तान कॉमेडी पाकिस्तान सुपर लीग का मैच होते दिखने वाला है। यदि अभी तक दोस्तों आप हमारे चैनल में नहीं आए हैं, यानी कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन से या टॉप के कमेंट से हमारे टेलीग्राम में नहीं आए हैं, तो ये काम सबसे पहले कर लो। सबसे नीचे जाके ऊपर का कमेंट देख लो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन देख लो या चैनल के अबाउट सेक्शन से हमारे टेलीग्राम में आपने आ जाना है। देख के आइएगा, बहुत लोग ऐसे हैं जो आपसे पैसे मांग सकते हैं हमारे नाम पर, किसी को भी पैसा आपको देने की ज़रूरत नहीं है, वैसे भी देना नहीं चाहिए। वेन्यू की बात करें तो वही शेख जायद स्टेडियम अबू धाबी में मैचेस हो रहे हैं। न्यूट्रल विकेट है, हालांकि मेरे हिसाब से जो बैट्समैन उनको सेट होना पड़ेगा रन्स करने से पहले, लेकिन कल कॉलिन मनरो ने आके बोला था कि देखा क्या मेरा मजाक, यानी कि उन्होंने आते ही बहुत सारे रन्स कर दिए थे। तो अभी अगर आप देखोगे जो चार मैचेस यहाँ पे खेले गए हैं इस वाले स्टेडियम में, उसमें एवरेज स्कोरिंग हो रहा था, लेकिन आप देखोगे फर्स्ट इनिंग्स वाली टीम कई बार मैंने देखा है बहुत विकेट्स खो रही है सेकेंड इनिंग्स के मुकाबले में। हालांकि कोई पर्टिकुलर पैटर्न नहीं है, लेकिन अगर आप देखोगे प्रॉबेबली हर मैच में आपको दिख रहा है कि विकेट्स जा रही हैं, अच्छा नंबर ऑफ विकेट्स जा रहा है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे एक इनिंग्स में दस गई, दूसरी में गई ही नहीं। जो ओपनर प्लस फाइव वाला कॉम्बिनेशन है मैंने आपको आईपीएल में सिखाया है, बहुत लोग उससे ग्रैंड लीग जीते हैं। उम्मीद करता हूँ कुछ कमेंट आपने टेलीग्राम पे भी मैंने आपको दिखाए थे वो देखे होंगे, ये भी देख सकते हो। कॉन्सेप्ट वही है, अब तो वैसे हर कोई बताने लगा है भैया। दोस्तों कुल मिला के अभी तक 52 विकेट्स यानी बावन विकेट गई हैं, जिसमें से 30 फास्ट बॉलर्स को मिली हैं, 15 स्पिन बॉलर्स को, और सात आपने रनआउट भी होते दिखे हैं। ये लोग थोड़ा भागते भी ऐसे ही हैं कि हर मैच में एक दो रनआउट होते ही हैं। बाकी फील्डिंग लेवल तो आपने देखा ही है, वर्ल्ड क्लास है पीएसएल का। उम्मीद करता हूँ आप समझ पा रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ। बाकी जो समझ पा रहा है कमेंट करके बताना। कैटा के लिए बात करें, छः में से एक विन पाँच लॉस है। अगर आप देखेंगे तो सरफराज अहमद इनके कैप्टन उतने ही दुखी रहते हैं जितने एक फैंटेसी प्लेयर दुखी रहते हैं जब उनके बॉलर्स नहीं चलते या उनके अपने मेन प्लेयर नहीं चलते। वैसे ही सरफराज अहमद देखोगे अपने बॉलर से दुखी थे, मतलब कि एक्सप्रेशन देखने वाले थे इनके बॉलिंग के वक्त, क्योंकि सब जो आ रहा है रन खा रहा है, एक ही गलती बार बार कर रहे हैं। कॉलिन मनरो को विथ देना, विथ नहीं दे रहे तो एकदम ओवर कॉम्पनसेट करके पूरा लेग साइड पर पैड्स पर बॉल डाल रहे हैं, और जब पैड्स पर बॉल आ रही है तो कितने ईजिली कॉलिन मनरो जैसा प्लेयर फ्लिक करके रन कर सकता है। कल वही आपने इनके बॉलर से गलती देखी। हालांकि एंड्रे रसल का खेलने पे थोड़ा शक है, कल आपको पता होगा कंकशन सब्सटीट्यूट हो गए थे, मेरे वीसी भी थे, वो तो लक था मेरा कि मेरे ओपोनेंट्स के मैक्सिमम के कैप्टन फाफ डु प्लेसी थे जो मैं जीता, मैं शदाब और इनके साथ गया था, और दूसरी टीम में हसन अली और फाफ के साथ गया था, सीवीसी आपने देखा ही होगा। तो उम्मीद करता हूँ कल के रिजल्ट्स आपके बेहतर रहे। उस्मान खान अगर आप देखोगे 81 और 14 दो मैच में खेले हैं, पहले में बेहतरीन खेले थे, 81 की बहुत अच्छी इनिंग्स थी। मैंने कल आपको इनके बारे में पूरी कहानी बताई थी इनकी, कैसे ये दुबई से यहाँ पे आए थे। Faf du Plessis world renowned player है, लेकिन अपनी खुद की ज़बान इन्होंने बोला कि इनको बल्लेबाजी में पाकिस्तान में मुश्किल आई है शुरू से। उसका रीज़न इन्होंने मतलब कि बताया कि ज़्यादा अडेप्ट नहीं कर पाए हैं ये, यहाँ के बॉलर्स को भी इन्होंने कम फेस किया, जबकि आईपीएल में ये बहुत सालों से खेलते आ रहे हैं। और यही रीज़न था कल मैंने इनको सीवीसी नहीं किया था, लेकिन आज देखना होगा क्या सीवीसी करेंगे, वो हम पूरा देखेंगे वीडियो के जब टीम बना रही होगी तब।
जेक वेदरेल्ट 43 रन किए, डेब्यू पे थे अपनी, अच्छा खेले, पहले मैच थे यहाँ पे, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था इतना अच्छा खेलेंगे। टैलेंटेड प्लेयर हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन अडेप्ट करना मुश्किल है because ये ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया के बाहर खेले नहीं थे। एडिलेड स्ट्राइकर्स से सीधा यहाँ आए, इनकी गेम मेरे को लगता है कि अच्छी है और टेक्निकली साउंड है। रनआउट बहुत होते हैं और कराते भी बहुत हैं, ये मैंने कल भी बोला था, कल आपने देखा भी हो तो आजम खान लगभग हो ही गए थे इनके साथ बल्लेबाजी करते हुए रनआउट, वो तो बच गए थे। सरफराज अहमद टीम के मेन बैट्समैन बन चुके हैं, लेकिन आपको पता है कि थोड़ा सा आप कह सकते हो कि हिट एंड मिस है। जब हिट हुए हैं तो 40, 81, 54, जब मिस हुए हैं तो 7, 3 और 2, लेकिन विकेट कीपिंग करेंगे, एक्स्ट्रा एडवांटेज हमेशा रहता है। आजम खान भी अब आपको दिख जाएंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में, टैलेंटेड प्लेयर हैं, हिटिंग करते हैं, रिसेंटली पाकिस्तान की टीम में सिलेक्ट हुए। रसल की बात हमने कर ली, थोड़ा सा डाउटफुल रहेगा इनका खेलना, थोड़ा ज़्यादा ही वैसे। और इनकी जगह कौन आ सकता है, उनकी जगह फिर कैमरन डेलपोर्ट को मिल सकती है, जो कि मेन बल्लेबाज है, थोड़ी बहुत गेंदबाजी भी कर लेते हैं बट ज़्यादा मेन बल्लेबाज है। रसल का क्या है, जेन्युइन ऑलराउंडर हैं, कैमरन डेलपोर्ट मैं कहूँगा मेन बैट्समैन है जो कुछ ओवर दे सकते हैं। मोहम्मद नवाज टीम के मेन ऑलराउंडर है, मोहम्मद नवाज को मेरे हिसाब से काफ़ी अंडर यूटिलाइज किया गया, प्लेयर बहुत अच्छे हैं। जैक विल्डरमूथ है, इन्होंने भी रन किए थे 9, खुर्रम शहजाद 1 रन, जाहिद महमूद और मोहम्मद हसनैन दिखेंगे, ठीक है। बॉलिंग में अगर आप एक बार इनके लिए देख लोगे तो बॉलिंग में मोहम्मद हसनैन ने इनके लिए 6 विकेट ली, महमूद ने 6 विकेट, उस्मान शिनवारी 2 विकेट, लेकिन तीन ही मैच में, लास्ट मैच खेले नहीं थे। नवाज ने 6 मैच में एक ही विकेट, इनको बहुत गलत तरीके से यूज़ किया जा रहा है मेरे हिसाब से, जो कि मतलब इनको उनके स्ट्रेंथ के ओवर मिल नहीं रहे हैं और जब ये नहीं इनको मिलना चाहिए तब इनको ओवर मिल रहा है मेरे हिसाब से। नसीम शाह 3 मैच में 6 ओवर, अनवर अली 1 मैच में 3 ओवर, विल्डरमूथ 1 मैच में 1 ओवर ही किया है। इनको एक्चुअली एक कैच का मौका मिला था फाफ डुप्लेसी की तरफ से, मतलब फाफ डुप्लेसी इनकी बॉल पे कैच कर रहे थे बट वो गया, लेकिन कंक्लूसिव प्रूफ नहीं था कि वो कैच हुआ या नहीं, इसलिए इनको विकेट नहीं मिला। खुर्रम शहजाद 2 ओवर 29 पे 0। क्वेटा ग्लेडिएटर्स के एक बार हर प्लेयर का आप रिसेंट फॉर्म देखना चाहो देख सकते हो, प्लेयर रोल भी देख सकते हो, क्वेटा ग्लेडिएटर्स के ही आप ऐसे ही करके हर एक प्लेयर का टी ट्वेंटी स्टैट्स भी देख सकते हो। पिछले सीजन के परफॉर्मर्स देखना चाहो वो भी आपके स्क्रीन पे है, मैंने कल सब आपको डिटेल में समझाया है, इसलिए अब हम सीधा पेशावर पे चलते हैं। ये पेस की फुटबॉल की गेम नहीं है कि आप मुझे कहो कि पेस की फुटबॉल की गेम है, तो पेशावर ज़ल्मी की क्रिकेट टीम है ये। पहले 3 में से 2 मैच ये जीते थे, लेकिन अब ये 6 में से 3 मैच जीतकर 3 हारे हैं। स्टार्टिंग में फॉर्म अच्छा था, लास्ट मैचेस में फॉर्म बिगड़ा है। हैदर अली इनके टीम के मैं कहूँगा मेन प्लेयर हैं, डिस्पाइट जब जब ये रन्स करते हैं ना तभी इनकी टीम जीतती है, लेकिन डिस्पाइट उनको ओपनिंग पे भेजा गया, लास्ट मैच में फेल हो गए, मेरे हिसाब से आज के गेम चेंजर हो सकते हैं। कमरान अकमल 5 37 3 3 21 1, ये एक ही मैच में 37 किया, उसके अलावा इन्होंने कहा मुझे अच्छा खेलना ही नहीं है। शोएब मलिक टीम के मेन बैट्समैन है, रिलायबल प्लेयर हैं। अगर कोई टीम में मैं कहूँगा शोएब मलिक है तो हम कह सकते हैं उस टीम में एक सॉलिड मिडल ऑर्डर का प्लेयर मौजूद है और वही ये काम करते हैं। शोएब मलिक टाइम आने पर कुछ स्पिन से ओवर भी करते हैं। David Miller again man in form, ये लास्ट मैचेस जहां भी खेले हैं, आईपीएल में भी अच्छा खेले थे राजस्थान से एक मैच में तो पर्टिकुलरली, हालांकि वो मैच राजस्थान हार गई थी बट 60 ऑड की इनिंग्स खेली थी। साउथ अफ्रीका के लिए भी जब ये लास्ट टी ट्वेंटीज खेले थे बहुत अच्छी फॉर्म में थे, पाकिस्तान के आगे ही बहुत अच्छी इन्होंने 50 करी थी। रोवमन पॉवल है, रोवमन पॉवल का क्या है कि ऐसे तो प्लेयर अच्छे हैं बट स्पिन को स्ट्रगल करते हैं।
बट क्या है, अब देखो मैं होता तो कैप्टन सामने तो हम हमेशा Rovman Powell, Sherfane Rutherford, Fabian Allen, इनके आगे स्पिनर लगा दो। मोस्ट लाइकली रोवमैन पॉवेल और रदरफोर्ड तो आउट होते हैं, फेबियन एलन फिर भी स्पिन को अच्छा खेलते हैं, बीइंग हिमसेल्फ भी वो स्पिनर ही हैं। बट अब ये सरफराज अहमद पाकिस्तान के कैप्टन, मतलब मुझे कोई आइडिया नहीं है क्या करें, क्योंकि एक होता है लॉजिक जो देख के आप आईपीएल में देखा होगा हमारे कितने मस्त रिजल्ट गए हैं, हमें पता होता है कि इस सिचुएशन में धोनी क्या करने वाला है, किस बॉलर को लेके आएगा, कैसी सिचुएशन में। यहाँ पे मेरे को लगता है वो मन से करते हैं या अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो करके ओवर दे देते हैं कई बार। चलो ये तो मजाक की बात हो गई, बट फिर भी ऐसा है थोड़ा सा, इनका थोड़ा समझ नहीं लगता। वहाब रियाज एक बीस सत्रह, उमायद आसिफ लास्ट मैच में तेईस नबाद भी किए, ओवर भी करते हैं। वहाब रियाज तो मेन आप कह सकते हो टीम के बॉलर हैं। मोहम्मद इमरान एंड मोहम्मद इरफान। इमाद बट जो कि एक टैलेंटेड प्लेयर है, उनको किस वजह से बाहर रखा जा रहा है मुझे समझ नहीं आ रही है, खेलने चाहिए। इमामुल हक भी टैलेंटेड प्लेयर है, थोड़ा इंजरी कंसर्न है जिस वजह से थोड़ा मिस आउट किए हैं। अगर आप बॉलिंग में देखोगे वहाब रियाज पाँच मैच में नौ विकेट हैं, मोहम्मद इमरान छः मैच में चार, मोहम्मद इरफान जो फर्स्ट फ्लोर से बॉलिंग करते हैं छः मैच में तीन विकेट, फैबियन एलन एक मैच में दो, उमायद आसिफ तीन मैच में दो विकेट, अमाद बट जो काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं बट ऑब्वियस इनको टीम में होना चाहिए, बट ये नहीं खेल रहे। कितना बट बोल दिया मैंने एक मिनट में। तो अमाद बट को लेना है अगर खेलते हैं तो ठीक है, दो मैच में एक विकेट है। शोएब मलिक छः मैच में एक ओवर। उम्मीद करता हूँ अच्छा गया मैच कल, और आज आपको दिखेंगे विकेट कीपिंग में खान अहमद और अकमल। क्या बात, क्या बात। अगर हम बात करें विकेट कीपिंग सेक्शन की दोस्तों, कमरान अकमल आपको सबसे पहले दिखेंगे। इन्हीं को मैंने लिया है डिस्पाइट उनका मतलब कि बिल्कुल देखो खेल नहीं रहे हैं, इवन की जो ओडीडी लीग्स होती है पाकिस्तान की उसमें ज़्यादा पार्टिसिपेट कर नहीं रहे हैं, तो एक काफ़ी टाइम बाद ये खेलते हैं तो थोड़ा स्ट्रगल हो जाता है। वही आपको लास्ट मैच में दिखा। थोड़े ऐसे प्लेयर हैं मारेंगे तो पावर प्ले में अच्छे भी मार सकते हैं, तेज़ खेलते हैं, वरना फेल भी हो सकते हैं। सरफराज अहमद आपको टू डाउन पर दिखेंगे, ज़्यादा खेले हैं पाकिस्तान से रिसेंट पास्ट में। Azam Khan is the future of Pakistan, ये फ्यूचर में पाकिस्तान के लिए खेलने वाले हैं। टैलेंटेड प्लेयर है, अगर इनको ओपनिंग मिले मेरे हिसाब से बहुत अच्छा, क्योंकि इनको थोड़ी रनिंग में इशू होता है, बट प्लेयर बहुत अच्छे हैं। काफ़ी ज़्यादा इन्होंने वर्क भी किया है, अगर आपने देखा हो। अगर आप देखोगे ना तो प्लेयर में टैलेंट बहुत है, थोड़ा सा आप कह सकते हो कि अभी इनएक्सपीरियंस है, वरना प्लेयर बहुत अच्छा है। अभी मैं यहाँ सिर्फ कमरान अकमल को लेके गया हूँ, लेकिन सरफराज को भी आप ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। पेशावर के आगे ना इनका परफॉर्मेंस भी ठीक रहा है सरफराज का, जबकि कमरान अकमल का सर, इनके आगे बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा है कैटा का, तो दोनों विकेट कीपर अच्छे ऑप्शंस हैं। बल्लेबाजी में दोस्तों पहली पिक मैंने यहाँ पे मलिक साहब को ले लिया, मलिक साहब के बाद यहाँ पे मैंने फाफ डुप्लेसी को लिया है। दो प्लेयर अगर अपनी टीम्स के आपको उठाने हैं जो टॉप स्कोरर होने का कैपेबिलिटी रखते हैं तो वो शोएब मलिक और फाफ डुप्लेसी हैं, मोस्ट रिलायबल प्लेयर्स अपनी टीम के, ठीक है। डेविड मिलर को आप ले सकते हो, बंदा दो दो तीन तीन तो कैच भी कर लेता है एक मैच में, बहुत शानदार प्लेयर है, रन आउट करते हैं, फील्डिंग्स में इन्वॉल्व होते हैं, टैलेंटेड प्लेयर हैं, कह सकते हो बहुत अच्छे एथलीट हैं। लेकिन इनको छोड़ के मैं गया हूँ हैदर अली के साथ, जो मुझे लगता है पक्का, जो मुझे लगता ही है ये तो फ्यूचर है ही। मैंने आपको बोला ना आजम का, ये मैं कहूँगा ये तो है ही फ्यूचर। इस बंदे ने पाकिस्तान को आगे रिप्रेजेंट करना है हायर लेवल पे, और बाबर आजम के बाद मुझे लगता है कि ये टैलेंटेड बंदा है जो पाकिस्तान का बड़ा बैट्समैन बन सकता है। 44% सिलेक्शन ही है, लेकिन आप इसको अंडर रेट ना करें, बड़ा हिटर है, तेज़ी से खेलता है, और जो आपको पता है अग्रेसिव नेचर का प्लेयर है, वो दो तीन शॉट्स लगा के आउट भी हो जाता है, but he is a player जो कि आपको एक अच्छे पॉइंट्स दिला सकता है एंड आगे तो अच्छा करेगा ही। यहाँ वेदराल्ड है, वेदराल्ड में आपको बता दूँ लास्ट मैच में एडेप्शन दिखाई थी, यानी स्पिन्स को भी अच्छे से खेले थे और आप देखोगे तो टाइमली रोटेट कर रहे थे, क्रीज पे अच्छा खासा भाग रहे थे, हालांकि इनकी रनिंग हमेशा से प्रॉब्लम रही है। और मैं आपको बता दूं नर्वस साइंस नहीं दिखाए थे, तो काफ़ी अच्छे से खेल लिए थे। मैं अभी नहीं ले रहा हूँ इनको, लेकिन शेरफेन रदरफोर्ड इनको भी मैं नहीं ले रहा हूँ, नीचे आते हैं, काफ़ी प्लेयर एग्रेसिव हैं, तेज़ी से खेलते हैं, एक आधा मैच इन्होंने जिताया भी है अपनी टीम को पेशावर को, बट मैं नहीं ले रहा हूँ। उस्मान खान एक आपके लिए ऑप्शन बनते हैं, ओपनिंग पे आएंगे इस वजह से, वैसे टैलेंटेड प्लेयर हैं, आप ले सकते हो। पहले मैच में 81 किए थे, भूलना नहीं है। कल पूरी कहानी बताई थी वीडियो में आपकी, कैसे ये दुबई से आए थे वहाँ काम छोड़ के और कैटा के लिए खेलने लगे। इमामुल हक खेलते हैं तो अच्छे ऑप्शन है, कैमरन डेलपॉट खेलते हैं अच्छे ऑप्शन है, हजरत ज़ला ज़ज़ाई खेलते हैं तो ये भी अच्छे ऑप्शन है, because ये तीनों इंटरनेशनल खिलाड़ी रह चुके हैं। कैमरन डेलपोर्ट हर वर्ल्ड टी ट्वेंटी लीग्स में खेले हैं, आपने लेस्टर शायर से भी इनको खेलते दिखा है। इमामुल हक तो पाकिस्तान के भी प्लेयर हैं, और यहाँ पे अगर देखोगे हजरत अला ज़ज़ाई अफगानिस्तान के मेन आप कह सकते हो ओपनिंग प्लेयर हैं, वन फिफ्टी वन सिक्सटी और भी कर चुके हैं आयरलैंड के सामने एक टी ट्वेंटी में। सैम आयुब मैं इतना रिकमेंड नहीं करूँगा, खेलते हैं तो जस्ट नॉर्मल, मतलब इतना रिकमेंड नहीं करूँगा। एंड्रे रसल not sure इस मैच में खेलेंगे कि नहीं, लास्ट मैच के बाद आपको पता है कंकशन सब्सटीट्यूट हो गए थे, यानी कि चोट लगती है तो आप लाइक टू लाइक रिप्लेसमेंट बुला सकते हैं, तो ये बॉलिंग करने आए ही नहीं थे। तो मोहम्मद नवाज़ को मैंने यहाँ पे लिया है, टीम के लिए अच्छे प्लेयर हैं, इनको बहुत गलत तरीके से यूज़ किया जा रहा है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। आप पाकिस्तान की टीम में देखोगे तो इनके परफॉर्मेंसेज बहुत अच्छे रहे हैं, बॉलिंग से भी और बल्लेबाजी से भी, बॉलिंग से तो स्पेशली। फैबियन एलन को मैंने लिया, लास्ट मैच में इन्होंने ओवर किए, तीन विकेट लिए, दो आउट हुए जीरो पे। प्लेयर टैलेंटेड है, फील्डिंग पोजीशंस में रहता है, आईपीएल में आपने पंजाब के लिए भी खेलते देखा था, पंजाब किंग्स के लिए। प्लेयर सॉलिड हैं, काम कर सकते हैं। अभी देखते हैं कि इनको यूज़ कैसे किया जाता है। जैक विल्डरमूथ, इनको मैंने लिया है, मेरे हिसाब से अच्छे ऑलराउंडर हैं। कल बल्लेबाजी में स्ट्रगल किए, बट वो जो इनके आठ नौ रन थे ना, मुझे कई मैचेस जिता दिए, because लोग सारे सामने मेरे हसनैन लेके आए थे, मैं विल्डरमूथ लेके गया था। ये छोटी छोटी चीज़ें ही होती हैं जो मैच बनाती हैं। आपको अगर विल्डरमूथ लेना नहीं है तो आप फिर से किसी और बॉलर को, या इवन की आप यहाँ जेक वेदरेल, डेविड मिलर, इवन यहाँ पे सरफराज अहमद को पिक कर लेना, ठीक है। अभी मैं यहाँ विल्डरमूथ को लेके गया हूँ। रोवमैन पॉवेल को मैं सिलेक्ट नहीं कर रहा हूँ। अमाद भट्ट अगर खेलते हैं तो मेरे पास एक ऑप्शन रहेगी, फिर मैं देखूंगा किस ऑलराउंडर को ड्रॉप करना है। खुर्रम शहजाद मुझे खास लगे नहीं, वैसे बॉलिंग ठीक करते हैं, बल्लेबाजी से बिल्कुल मुझे अच्छे नहीं लगे, बॉलिंग फिर भी ठीक है इनकी। अगर आप बॉलिंग सेक्शन पे आओ, वहाब रियाज वेरी आप कह सकते हो इंपॉर्टेंट प्लेयर, जिस आप देखो ना सिचुएशन में बंदा होता है वहाँ उनकी इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है। पेशावर में इनकी इंपॉर्टेंस बहुत है, क्योंकि ये आपको रन्स भी देते हैं, ये आपको एक दिखता है ना टीम लीडर, बॉलिंग अटैक के लीडर हैं ये, बहुत अच्छे ज़बरदस्त खिलाड़ी। मोहम्मद हसनैन, मोहम्मद हसनैन का कल बोला था ये चल गए ना तो ये हंस लेंगे, ठीक है, हंसना इनके नाम में ही आता है और हमारे नैन गीले कर देंगे क्योंकि हम इनको लेके नहीं गए थे, लेकिन वो काम नहीं हुआ। लकीली मनरो ने इनको इतना रन किया, मेरे हिसाब से तो ये नेगेटिव ही पॉइंट देके गए हैं, ठीक है। मैंने आज लिया है, टीम के विकेट टेकर हैं मेन, आज दोनों टीम्स जो है मुझे लगता है हाई विकेट्स देती हैं, इस वजह से मैंने इनको पिक किया है। इवन की यहाँ पे जेड महमूद को मैंने लिया, लास्ट मैच में इनको रन्स पड़े, इनकी बॉल पे एक ड्रॉप भी हुआ था, हालांकि टफ चांस था। मेरे हिसाब से अच्छे स्पिनर हैं और आउटफॉक्स कर सकते हैं बैट्समैन को, यानी तंग कर सकते हैं।
अब हमारे पास ये देखो दोस्तों बेस्ट टीम बन गई है, लेकिन उससे पहले बता दूं उमैद आसिफ अच्छे खासे बॉलिंग ऑलराउंडर है, मेजरली बॉलिंग में काम करते हैं। मोहम्मद इरफान तो अगर आपने देखे हैं तो मतलब सात फुट्टे लगते हैं मेरे को तो, और एक फर्स्ट फ्लोर से ही बॉलिंग कर देंगे तो बाउंस वैसे ही इनको बहुत मिलता है। मोहम्मद इमरान भी ठीक है, हर मैच में खेलते हैं। नसीम शाह यंग प्लेयर हैं, टेस्ट मैच में फिर भी इन्होंने परफॉर्मेंस दी है, यहाँ पे मुझे नहीं अच्छा करते दिख रहे। फिडल एडवर्ड्स बाहर बैठे हैं, अगर आते हैं ध्यान रखेंगे। उस्मान खान शिनवारी और अनवर अली, ये दो प्लेयर क्वेटा की टीम में दोनों इलेवन में होने चाहिए। आइडियली फर्स्ट मैच देखोगे तो आपको ऐसे प्लेयर्स हमेशा दिखते भी हैं, बट अभी क्वेटा क्या कर रही है मुझे समझ ही नहीं आ रहा है कि वो चाहते क्या हैं। प्लेयर्स बहुत है, ज़हीर खान अफगानिस्तान के लेफ्ट आर्म चाइना मैन हैं, बट आपको बता दूं कि अब देखते हैं कि क्या होगा, किसको ये मौका देते हैं, उस टाइम पे हम डिस्कस कर लेंगे, बट मुझे यहाँ कोई लग नहीं रहा। अब यहाँ पे आप देखो सरफराज को ले लो चाहे लास्ट कॉल में, यहाँ आप मिलर को ले लो, वेदराल्ड को ले लो, या फिर अगर आपको लगता है कि देखो रसल खेलेंगे फिर तो मैंने उनको लेना ही है, फिर तो सवाल ही नहीं बनता, और या उमैद आसिफ को जिनको अभी मैंने लिया है। मेरी टीम है थोड़ी अलग है, बॉलिंग पे थोड़ा ज़्यादा मैंने रिलाई किया हुआ है। आपके सामने जो आएंगे प्लेयर वो प्रॉबेबली चार से पांच बैट्समैन लाएंगे, तो थोड़ा सा रिस्क ज़रूर रहेगा, बट वही है कि मैं अपनी गट फील पे ही गया हूँ, क्योंकि मैंने नोटिस किया है कि यहाँ पे विकेट्स जा रही हैं, तो मैंने वैसी ही टीम बनाने की कोशिश करी है। सीवीसी अगर आप देखोगे मेरे कौन है, तो देखो मैं तीन ऑप्शंस में कंफ्यूज था, पहला फाफ डुप्लेसी, दूसरा आ, पहला फाफ डुप्लेसी, दूसरा शोएब मलिक, एंड तीसरे यहाँ पे नीचे छुपे हुए हैं वहाब रियाज। ठीक है, अभी के लिए मैंने अपनी कैप्टनसी यहाँ पे दी है वहाब रियाज को, वाइस कैप्टनसी मैंने अपनी दी है शोएब मलिक को, आप फाफ डुप्लेसी को भी दे सकते हो। ठीक है, एक बार डिस्कस कर लेंगे। There are fifty percent chances कि मैं ना वीसी अपना फाफ डुप्लेसी ही कर दूंगा, because ये ओपनिंग पे आ रहे हैं। थोड़ा सा मेरे को सोचना है कि इनके सामने कितने अच्छे बॉलर हैं कितने नहीं आज, उस हिसाब से डिसीजन लूंगा, because आपको पता है कि दोनों टीम्स की बॉलिंग वीक है, बट इन दोनों टीम्स की एक पोटेंशियल है कि ये विकेट्स बहुत देते हैं, यही रीज़न है मैंने बॉलर भी रखे हैं। मैं थोड़ा बॉलर्स की तरफ गया हूँ, आप अपना झुकाव बल्लेबाजों की तरफ भी रख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी और आप चैनल पर लाइक कमेंट करके वीडियो शेयर ज़रूर करें। जय हिंद। सावधान रहें, सतर्क रहें, पाकिस्तान कॉमेडी क्रिकेट में ध्यान से खेलें।